जिन्ता रात तो आपकी खिदमत में फिर हासे तक तक टाइगर हारा नहीं जिसमें इस बार टाइगर अपनी गदारी का सबूत देने की बात कहता हुआ नजर आ रहा है इस टीजर को देखने के बाद फैंस को इंतजार है फिल्म रिलीज का इसे लेकर अपनी बेकरारी जाहिर करते हुए दिख रहे हैं बता दें टाइगर एक सक्सेस्फुल फ्रेंचाइजी है टाइगर 3 से पहले इस फ्रेंचाइजी के दो पार्ट एक था टाइगर और टाइगर जिन्दा है रिलीज हो चुके हैं इन दोनों ही फिल्मों ने बॉक्स आफिस पर छपपरफाड कमाई की थी और ब्लॉक्बस्टर साबित हुई थी अब ऐसी ही उम्मीद टाइगर 3 से भी है फिल्म को वायर एफ के 50 साल पूरे होने के मौके पर रिलीज किया जाएगा पठान का होगा क्रॉस ओवर टाइगर 3 की स्टार कास्ट में सल्मान खान और कटरीना कैफ के साथ इस बार इमरान हाश्मी भी अहम किरदार में नज़र आएंगे इनके अलावा पठान स्टार SRK का क्रॉस ओवर भी होगा जैसा टाइगर ने पठान में किया था बता दें कि एक था टाइगर का निर्देशन कबीर खान ने और निर्मान यश्राज फिल्म्स ने किया था यह फिल्म 2012 में रिलीज हुई और बॉक्स ओफिस पर काफी सफल रही थी इसके सीक्वल का नाम टाइगर जिन्दा है था और इसका निर्देशन अली अबबास जफर ने किया था गिरीश करनाड अभिनीत सीक्वल 2017 में रिलीज हुई थी इसने भी बॉक्स ओफिस पर तहलका मचा दिया था अब इसका तीसरा पार्ट टाइगर 3 आ रहा है इसे साल दिवाली में सिनेमा घरों में रिलीज होगी फैन और बैंड बाजा बाराद जैसी फिल्मों के निर्देशन के लिए मशहूर मनीश शर्मा इस फिल्म का निर्देशन कर रहे हैं हिंदी, तमिल और तेलुगू में टाइगर 3 रिलीज होगी साथ ही इस फिल्म में किंग खान का कैमियो है तो और भी ज्यादा फैन्स एक्साइटेड है खेर दोस्तों, टाइगर 3 के लिए आप कितने एक्साइटेड हैं कमेंट में हमें बताएं ऐसी और अपडेट्स के लिए P4 Bollywood को सबस्क्राइब जरूर करें